तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है मिलेना स्वर्ग में वो सुक लुटाने वो तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है जिसे पाकर न पाना कुछ शेश रह जाएं पाके इतना बाबा अपना दिल अब तो गाएं साथ अपने है जग का जो रखवाला है तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है तेरी आँखों से पीते हम हैं अमरत प्याले बड़ी जतन से छुपा कर नजर में हो पाले तुम्हारे याद के मोती गले की माला है तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है बाबा कहते हो यही बचे मेरे ताज तुम्ही नैन के नूर लाड़ लो मेरी आवाज तुम्ही मेरी दुनिया में तेरे दम से उजाला है तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है तेरी नजर का असर दिल ने तुम्हें जान लिया दिलने दिल में ही अपना तुझे सब मान लिया दिल के ताउस तख्त पर तु दिल वाला है तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है मिलेना स्वर्ग में वो सुख लुटाने वाला है तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है ओम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है भष्यमाम पर फ्ताथ अपड़ी वच्छे श्यव मामा नो आवाहान करिये श्यव मामा आपड़ने वदाने खुबझ भाग्यवान बनाया ये परमात्माए आपनों सिलेक्शन करियो कितली भाग्यवान आपने वधी आत्माओ कि साइन्स ना असाधनो दूर बेठा पण आपने रुहानी अलवकिक मिलन करावी रही रही चे श्यव बाबाये भाग्य विधाता ब्रमा द्वरा अपना सर्व ब्रामणों भाग्य लख्यू सर्व स्वेश्ट भाग्य शाड़ी विनाया बाबा केशे आपके जेसा भाग्यवान दुनिया में कोई भी नहीं ओ सकता केटलू सर्व स्वेश्ट भाग्य लो निर्माण कर्यू पूजिय स्वरू पुजारी स्वरू आ बन्नेनू स्पष्टी करण आपनी यागल खुवत सुन्दर रिते पष्ट कर्यू भक्ती भावना युक्त से ग्यान समझ सिख्वाडे से ग्यान मानाज समझ अंडरस्टेनिंग भक्ती भग्वान ने मडवानो मार्ग बतावे से ग्यान भग्वान सते मंगल मिलन तरावे से समय संकल्प अनि शक्तियों ने संमार्ग सत्यमार्ग उपर यूटिलाइस करता सिख्वाडे से भत्ती मावों के चे भत्ती रात अंधियारा है शामाटे भत्ती ने रात कयो भक्ती भग्वान ने मडवानो मार्ग छे छतावे ने भक्ती रात अंधियारा चाई दिदू करन के भक्ती करता करता आत्मा अलग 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 मार्ग मा भत्तक वाला गी भक्ती ने विभिन स्वरूप थी आपने करवाला गया चता भग्वान सुधी पहुंची न शक्या अने भटकता रहा ग्यान एने आत्म जागरू थी आत्मानो प्रकाश सत्य ग्यान थी एनलाइट्मेंट सत्य अने असत्य नो स्पश्टी करनते हूँ आज सुधी बिन्न बिन्न स्वरूप थी भक्ती करी भग्वान ने पढ़ अलग-अलग देव देवियों न स्वरूप थी याद करया भजन किर्टन करया परनतु सत्य भग्वान थी दूर न दूर रहा ग्यान थी परमात्मानो सत्य परिचेई प्राप्त थे ओ आत्मा कौण परमात्मा कौण ब्रत्ती मा वेद शास्त्रनों अध्यायन करू एने अध्यात मिक्ता के वाई से वेद शास्त्रनी अध्यायन करी ने अलग-अलग टाइकल्स प्राप्त करें से महा मनलेश्वर 1108 स्वामी वेद शास्त्रना अध्यायन थी प्राप्त करें ज्यारे ज्यान ज्यान मा अध्यात मिक्ता स्वयम नु ज्यान परमात्मा नु ज्यान स्रुष्टी चक्र नु ज्यान आत्माना त्राणे काओ नु ज्यान आत्माना 84 जन्मो नु ज्यान वर्ल्ड ड्रामा नु ज्यान ए अध्यात मिक्ता के वाई ज्यान स्वयम ने सप्य स्वरूप थी समझू महसूस करूप भक्ती मा मात्र आपने भजन गाता था कुप सुन्दर भक्ती ना भजन आँख मारी उगड़ी तो सीता राम देखतू कितलो सुन्दर भजन गाता था और कोई दिवस आँख उगरी तीता राम ने जोया नहीं ज्यारे ग्यान मा आँख आपनी उगरे फर्स्ट थॉट पहलो विचार बाबा गुड मॉने बाबा साथे द्रश्टी लई थी हैं तो वक्ति मा मात्र आपने बजन गाता आया ज्यारे ज्यान मा प्रेक्टिकल अपना जीवन मा यह वस्तू ने आपने एपलाई करिये ज्यारे जीवन बंतू जाएज अने माते ज्यान ने प्रकाश ज्यान ने रोश्नी के जे दरेके दरेक वस्तू ने पुष्ट करे जीवन बत्ती मा भगवान नी माला जबता दा राम राम नु स्मरण करता दा ज्यान मा यह माला न मनका बनवानो पुरुशाल्ट करिये जीवन बत्ती मा कोई दिवस विचार पूर नोतो करियो के हुँ आज माला ना मनका बनी शतू अने मनका बनवा माते एक माला नी अंदर पिरोवा माते मनका बनका नी विशेश ताथी आपड़े एक बिजाना समीप आवता देंगे थिये संगठनी शक्ती माला यह संगठने शक्ती निस्पश्ट करेच तो ब्रामन परिवार शंगठीत रुप्मा एक बिजानी विशेश ताओ थी समीप आव तूं जाई जा भक्ती मा बजन गाया पछी अपड़े मंदीर ना ओटला उपर मेशी मेज बजन पण गाई जाई जाई अने चार लोकों नी निंदा पण करी जाई तो बजन गाई सकारात्मक चिंतन पण करियो साथे नकारात्मक वातो पण करी जावे ज्यान अपणने निंदा करता ने पण दरेक आत्मानों विशेश्टाव तरफ अपणी द्रश्टीनू परिवर्तन करेचे द्रश्टीनू परिवर्तन स्मरूतीनू परिवर्तन बत्तीमा विस्मरूती चे देह भाहान चे ज्यान आपने स्मरूती स्वरूप बनावें चे किटली सर्व स्रेष्ट स्मरूती प्राप्त थें मैं कौन मेरा कौन दादी जानकी जी ने याद करिये कुछ संदर पाउठ एमने बनावियो मैं कौन मेरा कौन स्वयमनो सत्य परीचे इप्राप्त थे हो आत्मा ज्यान स्वरूप बनती जाएज परमात्मा ज्यान ना सागर सर्वशक्ति ना स्तरोत परमात्मा पिता साथे ज्यान मन अने बुद्धी नो मिलन करावेचे मन बुद्धी थी परमात्मा ने याद करिये शिये ज्यारिभक्ति भगवान ने याद करवानू एक माधियम अवश्य से परमात्मा ने याद याद करवेचे ने याद करवेचे शिये करन करन के भगवान नो सत्य परीचे न की अजी एटला मदा भगवान से सत्या भगवान कौन तो मन भटके से जरे ज्यान मा भटक मन बंद थी जाई से अने एक ज्योती विंदो शिव विता निराकार सर्व शक्तिवाल ज्यान ना सागर आनन ना सागर खुशियों ना सागर परमात्मा साथे मन बद्धी एकाद्र करीश किया सिया बट्थी ए मात्र भवांगवान उसादंचे मांगता जरे आपो बया करो आशिर्वाद करो ग्यान अधीकारी जीवन प्राप्त करावेशे परमात्मान दिल तक नशीन बनावेशे अधीकार थी परमात्मानो वारसों प्राप्त करिया सिया अधीकार थी ग्यान गुण शक्तियों परमात्मानी प्राप्ती ने अपने प्राप्त करिया थी कितली संदर वातो श्यों बामा ये ग्यान थीस पश्ट करिया भक्ति भावना जरूर से भावना युक्त भक्ति इश्वर नी समीप लई जाई से पर ज्यान समझ थी परमात्मानी सम्रूती समझ थी भावन नी समीप जाई से ब्रक्ति मां अंध श्रद्धा पंचे श्रद्धा श्रद्ध श्रूर जरूर जे और साथे अंध श्रद्धा ब्लाइंड फेथ भक्ति करिया थी समझ वगर देखा देखी थी अने जे पुर करिये थी जे विधी करिये थी शामाटे करिये थी एनु सत्य ज्यान ना थी तो भक्तिने अंध श्रद्धा कयो हमें ज्यान चे सम्पून श्रद्धा करनके आपने स्वयम एनने अनुभव करिये थी वक्तिमा यात्राओ करिये थी भगवान ने प्राप्त करवा मते हैं कितलु बदु कस्ट सहन करिये थी एक एक यात्रा कितली डिफिकल्ट है कस्ट दायक से ग्यान मा सहज राजियोग कोई तकलीफ नहीं है चलता, फरता, उठता, मेशता श्यवामन याद करवाना थी वक्तिमा अल्पकालिन प्राप्ती थी एक जन्मनी प्राप्ती थी ज्यान सदा कालिन प्राप्ती करावी रही थे 21 जन्मनों सुख प्रदान करी रही थे अनि मात्र एकवीज जन्म पर नहीं मामा तो केज़े 84 जन्मों का भाग्य थे कितलु सुख कितली खुशी सत्युक रेता द्वापर्युक सुधी सुख कर्युग मा लास्ट लास्ट थोड़ा जन्मों आत्माने दुख तो ज्यान सदा कालिन जन्म जन्मान तर्माते सुख प्रदान करें सुख स्वरूप आत्मा बनती जाई सुख स्वरूप आत्मा अनेग आत्माओने सुख अरपन करें बग्तीमा आत्मानू स्वरूप चेंज न थी थे तो बग्वान ने प्रार्थना जरूर करें से पूजा जरूर करें से थोड़ वस्तूव थी आपड़े अमनी वंदना जरूर करिये से जरे ज्यान स्मरूती स्वरूप सुख स्वरूप प्रेम स्वरूप आनंद स्वरूप आपड़ी आत्माना स्वरूप में चेंज करीना कैसे आत्मानु परिवर्तन मात्रने मात्रा ज्यान थीज संभव चेंज करीना कैसे बक्ति पूजा पाठ सिखेंज है बक्ति में आपड़े बगवान नी आगर दीवो प्रक्ताविया स्वरूप में आत्मानो ज्यान द्वारा आत्मानो दीपत प्रक्ताविया स्वरूप में चेंज करीना कैसे चरिट खोड़ीने जाय तो दीवो सलकावो जोई है आत्मा ने आगर ज्यवा मात्य मार्ग मले श्युव बाम्यकायों अल्तर आत्मानो जने ज्ञान थी दीपक प्रक्टाव्यों वा दर्शन चक्रत वा चिंतन स्वा अभ्यास द्वाराद स्वयम्नो दीपक आत्म दीपक प्रक्टाव्यों यहने थोड़ दीपक प्रकाश नहीं आपी शक्ये तो वयम्नो प्रकाश जने रस्तो बतावेचे बत्ती मा धूप अने अगर बत्ती करता था खुप संदर प्रेणा आपेचे अगर बत्ती जे वातवरन ने शुद्ध करेचे अने सुग्रंद पाण रसारित करेचे श्ववावाए अपड़ा जीवन ने अपड़ा मन विचारोने सकारात्मक मनाव्या सकारात्मक चिंत अंद्वरा सकारात्मक वायु मंदलनो निर्मान अपड़े करिये थिये अने अपड़ा जीवन में खुश्वुदार बनाव्यों दिव्य गुणों थी श्रिंगार इसकर्यों भक्ति मस्थूर वस्थवों चें ज्यान मा प्रिक्टिकल अपड़े जीवन एग्जामपल बने चें भक्तिनी दरेके दरेक वातो स्वेश्ट चें उपयोगी चें पन ज्यान ये वक्तिती स्रेष्ट मनाई थे करन के ज्यान देवी देवता समान अपनों जीवन बनावे थे वक्तिमा देव देवियों पूजा करी अने हमेशा समझया कि आपने दास थी है चर्णों की दास चर्णों की धूल बक्ति करता करता कोई दिवस स्वप्नमा पुर्णों तु विचारियों कि भग्वान दिल मा स्थान मनी शक्या दिल तक नशीन बनी शक्या बक्तिमा सदा मते चर्णों के दास आज वस्तुनी अनुभूती करी ग्यान कितली उची स्थिती ने प्राप्त करावे से दिल तक अधिकारी बनावे से बक्तीमा अपड़ी स्थिती अमो प्रधान तरफ दाउन फॉल तरफ जाए ज्यानती आत्म जागूती द्वरा उड़ती कलानो अनुभू करिये तिये स्थिती ने प्राप्त करवानो पुरुशाल से करिये तिया बस्तीमा स्थिती बनावा मते कोई पुरुशाल से करिये तिया ग्यान मा स्थिती बनावा मते अपने पुरुशाल से करिये तिया आत्मानी सतो प्रधान स्थिती ज्यान ना आधारे बनावी शिकाएँचे तो ज्यान आपने शक्ती प्रधान करेचे सतो प्रधान स्थिती ने प्राप्त करवा मते भक्ती मा भगवान ना दर्शन में आश राखिये शिये एक गड़ी भगवान ना दर्शन थे जाएँचे अने इना माटे इतला कल्ला को सुदी मंदीरो मा लाइन मा उगार रहिये शिये अने जेवा भगवान ना नजीक जये हजी तो दर्शन करया न करया क्या तो आपने हटो हटो तो मात्र दर्शन में अभी लाशाचे जारे ज्न स्वयमने स्वरूप ने दर्शन या मुरत बनावेजगा ह耶 Tube dal या मुरत बनेजगा केटली हुची स्थी ने अपने प्राप्त करयेगे जीए आपना स्वयमने जीवन या दर्शन या मुरत बनेजगा भक्ति मा दिव्य द्रश्टी नुमर्दान मुले चे द्वापर से मेरा कार्या शुरूर होता है भक्तों ने सक्षात करावा भक्तों ने रक्षा करवी तो सक्षात करनो पार्ट ये भक्ति चे दिव्य द्रश्टी नुमर्दान बक्ति मा प्राप्त ताईशे ज्यारे ज्यान थी दिव्य बुद्धी नुमर्दान मुले चे अपणी बुद्धी दिव्य बुद्धी इश्वर्य बुद्धी बन्ती जाईशे इश्वरिय ज्ञान द्वारा आपणी बुध्धीन परिवर्तन से तुझायएची आखु परिवर्तन बुध्धीना लेवल उपर शक्याचे परमात्म ज्ञान आत्म ज्ञान अपना बुध्धीना लेवल ने चेंज गरेची अंडेस्टेंडिंग पावर समझ शक्ति नू परिवर्थन करेचे। दरेक ये दरेक वस्तुने समझीले आपड़े आपड़ा जीवन माँ एपलाई करता जही है। ज्यान की देही अभीमानी स्थिती नू निर्मान खाईचे। आत्मा और शरीरी अवस्था फरिष्टा पड़ानी अवस्था देही अभीमानी स्थिती ने प्राप्त करेचे। कर्मनी स्रेश्टता कर्मनी कुशर्था प्राप्त करेचे। ज्यारे भक्ती ये देह भान में स्थिती चे। ब्रत्ति करवा छतापन, अपना मनों विकारों, हैना थी अपने दूर न थेया, गुस्सो, निंदा, परचिंतन, अनकारात्मक वातों थी दूर न थेया, जारे ज्ञान, मनों विकारों, पांच विकारों थी अपना जीवन ने दूर करी रहे हुझा, अपनों जीवन ज्ञान थी, ज्ञान नी शक्ती, अन्ने माटे के वाईचे, knowledge is life, might, ज्ञान नी शक्ती, आत्माने मनों विकारों थी, मुक्त करे जीवन मुक्त स्थिती प्राप्त करा, कितली उँची स्थिती जे, पन ज्ञान थी, एक शक्ती प्राप्त थे, खुब वक्ती करवात स्था पाण, आत्मा शक्ती शारी ना बनी, कमजोर बनती गई, आत्माने शक्ती शारी बनावा मते, इश्वर्य ज्ञान, सत्य ज्ञान एक खुब ज़रूरी थे, सत्य ज्ञान ना प्रकाश थी, आत्मा शक्ती शारी बनती जाए थे, सर्व शक्ती होती संपन बनती जाए थे, ज्ञान व्यर्थ विचारो थी आत्माने मुक्त करे थे, व्यर्थ कर्म थी मुक्त करे थे, आत्माने समर्थ स्किती प्राप्त करावे थे, बस्तीमा व्यर्थ खतम नती जतो, जेटलो समय भगवान में याद करया, मक्त्र एटलो जी समय व्यर्थ थी दूर रही है थे, जेटलो समय मुक्ती राम राम नाम नू जपन करे थे, जेटलो समय जरे ग्यान मुक्ष नू मौन अने मन नू मौन सिख्वाड़े थे, मुक्ती ग्यान अम्रतनी वरशा करे थे, अने माटे गाउ मुक्ष नू गायन अने पूजन थे, जे मुक्ष माधी गंगा जल निकलियो, ज्यान जल निकलियो, ये मुक्ष गाउ मुक्ष नू जाई जए थे, केटलू मुट्टू वरत बक्तीमा वरत उपमास करे थे, ये भोजन्नू वरत करे थे, और आजनी बक्तीमा विजु गणू वदू ग्रहां करे थे, भोजन्नू वरत स्थूड रूपक भक्तीमा बनावी दिदू, ज्यानमा खुब उँच्छू वरत परमात्मा सिपाडे चे, एक, व्यर्थ विचारोनू वरत बिजु मुख माती, व्यर्थ बोल ना निकडे, येनू वरत अबो मटू वरत चे, बाबान बाड़कों माते, आबो मटू वरत चे, अने आ वरत अपड़े लेवु जोए, कि मारा आमुख माती, कोई दिवस, व्यर्थ बोल, व्यर्थ शव्द, ना निकडे, ज्ये घर आत्मोंने दुखी बनावे, सारा सारा संबंधोंने तोडी नाखे, बक्ती स्थूड रूपे व्रत करता सिप्वाड़े जे, ज्यरे ज्यान, अंतर आत्मानी साधना करता सिप्वाड़े जे, प्रेक्टिकल आपड़ा जीवन मां, व्यर्थ बोल, व्यर्थ संकल्पों, व्यर्थ कर्मधे मुक्त करेज़े, अने आप पुरुशार्थ, बक्ती मां सवार्ण सवार्मा उठी, बग्वान नो दिवो प्रक्तावयो आर्थी करी, बेगड़ी बग्वान ना भजन गाई लिदा, अने पछी आख्मधिवस, बग्वान मंदीर मां, बग्वान एना काम मां भीजी, अने आपड़े आपड़ा थोड़ कामों मां भीजी, मत्र सवारेज आपड़े बग्वान ने याद करिया थी, ज्यरे ज्यान मां तुमा में किदू, हर पल में तुम बच्चों के साथ, हर घरी परमास्तमा स्मृति, निरंतर याद करिया थी, दरेक कर्म में परमास्तमानी स्मृति, अन एतला माटे ज्यान थी कर्म स्रेष्ट बनेचे, कि आपड़ा दरेक या दरेक कर्म में परमास्तमानी स्मृति जोड़ाई जाएचे, तो वक्ती मां मात्र थोड़ा समय नू सुख थे, थोड़ा समय मां ते इश्वर नी याद थे, आने एमा पण विशेश, त्यारे दुख नू समय आवेचे, त्यारे भगवान मी वक्ती कराईचे, दुख माथी मुक्त थवा माते, जारे आपणे, दुख माथी मुक्त थवा माते आपणे ज्यान न थिलेता, पण ज्यान प्राप्ति द्वाराज, तर्व दुखो नू कारण नू निवारन आपणे मलेज। दुख नू कारण परमात्मा आपणे बतावी देयाज। तो मात्र दुख न समयेज, इश्वर ने याद करवा के साधना करवी। नहीं, पर दरेक घड़ी इश्वर ने याद संपन्न बने। दुख नू कारण स्पश्ट फटू जाए, एनू निवारन फटू जाए। अनि इतला मरते हैं, ज्यान थी आत्मा सुख स्वरूत थिती ने प्राप्त करें। जे स्वयम पर सुखी बने से, अनि अनिक आत्म होने पर सुखी बनाने से। करण के दुख नू कारण मड़ी गयो। के ब़्रक्ति करता करता, खबर नोतीं की आपना जीवन ना दुख नू कारण सुख है। अज ये टेंशन वड़ू जीवन अउत्ली ब़्रक्ति करवां चेता, टेंशन वड़ू जीवन!! अशांत जिवन, डिप्रेशन वाड़ू जिवन, शाम आदे, तरहं कि यहनु कारोण अज़के वर्नेट, डिप्रेशन, अशांती, दुख, टेंशन वत्तु जई रहे हुचे, अने न फरिदा में बीमारियों दुनियामा वत्ती जई रहे हुचे, शिववामाए, ग्यान थी समझ आपे, दुख नू निवारण करवानों मार्ग बतावे, ग्यान आपने निवारण आपे चे, दरेक बस्तु जई, दरेक समस्या, दरेक परिस्ते चे, दरेक मुसीवतों निवारण मरे चे, ग्यान द्वारण करण के ग्यान थी, आपनी बुद्धी, दिव्य बुद्धी बनती जाएचे, राइट रॉंग नू डिशीजन पावर आपनी अंदर आउत हुजाएचे, अनि त्यारे आपनों जीवन ग्यान युक्त कर्म करता सिख्वाडेचे, ग्यान युक्त जीवन आपनों बनती जाएचे, बक्ती एक शनी कचे है, थोड़ा समीमाते जाएचे, ग्यान, तम्पूर्ण, जीवन, अनि मत्रे एक जन्नम नहीं, अनि एक जन्मनों रिजल्ट आपेचे, बक्ती में दान पुन्यन महत्वत, खुब महत्वत, अनि ये दान पुन्य करवा थी, एक जन्मनी प्राप्त में जाएचे, तिया स्थूड वस्त्रों नु दान करिया किया, जथूड धनन नु दान, वस्त्रोंनु दान, आदान करिया नु वहत्वत, तियारे ज्मनीर, ज्यान रत्नों नु दान, अविनाशी ज्मन धन्ननु दान, गुणोंनु दान, शक्त्योंनु दान, ज्यान किटला उची अवस्ता सुधी आपने लई जाई छे कि आपने मन्सा सेवा द्वारा दूर वेठेली आत्माओने शुब्भावना शुब्तामता द्वारा अनेक जन्मोनी प्राप्ती करावी शक्येद मन्सा सेवा अभक्तीमा नथी ज्यान मासे ज्यान अपने मन्सा सेवा द्वारा शुखवाड़ेज़ अपना मन्ने सकारात्मक बनावेज़ सशक्त मनावेज़ समर्थ मनावेज़ मन्सक्तिशारी तोतन निरोगी बनावेज़ राजयोगी जीवन निरोगी जीवन स्वस्थ जीवन खुशी वाड़ू जीवन जीवन बने सकारात्मक बनावेज़ ज्यान जीवन बनावानिवाद सत्य नारायन नी कथा सामढ़ता आया गणी बदी कथा हो सामढ़ी यसे कथा सामढ़ता सामढ़ता थोड़ी क्षणों तो खुशी पन थही यसे पड़ ए सत्य नारायन नी कथा सामढ़ी ने आज सुधी विश्वमा कोई पन नर नारायन न थी मन्यो यह मात्रत कथा सामबड़ना था श्युव मामाय सत्य नारायन में कथा ज्यान मुरली संबड़ावी अनि ये ज्यान मुरली द्वारा नर नारायन स्वरूपने प्राप्त करेज़़ जैनु एग्जाम्पल आपना प्यारा ब्रह्मा मामाद प्रूफ सहित मामाय आपने स्पश्टी करना प्यों से के ज्यान मुरली द्वारा नर नारायन बनी शकेज़े नारी लक्षमी बनी शकेज़े जग्दंबा माँ आपने याद करिये 24 तारिक जग्दंबा माँ मुरूती जिवस्चे जड़े ज्यान में वीड़ा बजावे हमना हाथ मां ज्यान वीड़ा आपकेज़े ज्यान में देवी सरस्वती नारूपे आपने आपने याद करिये आपने सामें एग्जाम्पल चे नारी जग्दंबा मुर्ली द्वारा मुर्ली ना अध्ययन द्वारा मुर्ली ना मनंचिन द्वारा नारी लक्ष्मी पद ने प्राप्त करें ब्रह्मा बाबा नर स्वरूपे नारायन नो एग्जाम्पल बने चे जग्दंबा सरस्वती नारी स्वरूपे महालक्ष्मी ना स्वरूपने प्राप्त करें तो एग्जाम्पल से आपने सामें कि ज्यान जीवन बनावे से, देवत्वनी प्राप्ति करावे से, जीवन देव तुल ये बनावे से, बक्ति मा मात्प्र देव देव योनी पूजा से, ज्यान जीवनने देव तुल ये बनावे से, जग्दंबा मा जम्णी पुताना चीवन ने खुबज आदर्श एक्जाम्पुल आपनी समक्ष वाखियो ज्यान ने पुताना चीवन मा एपलाई करी प्रेक्टिकल स्वरूप धारन करी कुप सुन्दर एक जग्दंबा सरस्वती जैने आपने मातेश्वरी माव करी ले आपना इश्वर्य ज्यान मा इश्वर्य यग्यमा याद करिये चीए एक कुप सुन्दर एमनों एग्जाम्पल आपने समड़ाओ किटली विदी समर प्रत्विद्धी मम्मा समरे बेवागाती पांच उलागा सुदी अमृत विला योग अभ्यास करता था बाबा नी मुरली खुब एकाक नताती सांबलता था एक तिक एक एक शब्ध ने धारान करता था बुद्धी मम्मा इतले विद्ध्यानी देवी सरस्वती तरीके हमनों पूजा था विद्ध्यानी देवी विद्ध्यानु अध्ययन करियों बुद्धीमा इने धारान करियों जीवन बनी गयों एक बार एक पार्टी बाबा ने मढवा आई, साकार ब्रह्मा बाबा ने, और ये पाच्छा जवा मते, बाबा पसे छुपती लेवा मते आया, बाबा ने संकल्प आवयो, इन बच्चों को साबुदाना का हल्वा खिलाओ, अवे साबुदाना नो हल्वा बनाओ, एटलो इजी नती, अन दिस पर्ट तयार नधाए, और मम्मा ये कोई संकल्प न करयो, और एक जवाब आपयो, ओके बाबा, हाँ जी बाबा, तो मम्मा कीचन मा गया, आने तयारी करवाला गया, पैमनी साथे कीचन मा जेहता है मने कि दू, मम्मा ये कैसे पोसिवल है, इतना जल्दी आप तो बाबा को हाँ कह देते हो, तो कैसे बनेगा, मम्मा ये कि दू, बाबा ने कहा है, बाबा कारिय करने की, शक्ती भी प्रदान करता है, बाबा कहता है, मना वो कारिय होने वाला है, समर्पन बुद्धी, no doubt, no question, ग्यान समर्पन बुद्धी ने समर्पन करता है, हाँ जी बामा, अने बामा नी शक्ती प्रदान थाई, अने पार्टी जती पंदे चे, हल्वो तयार में थिकतो, पच्छी, पार्टी जी, बस्टेन सुधी पोँचे चे, मा उन्खाबुमा, हल्वो तयार थाई चे, बामा एक भाई ने मोकले चे, अने बाबा को ने हल्वो मुडे, एवानों मतलब्चे ज्यान, बुद्धी नी समरपंटा, आपणा दरेक, डाउट, संशेने समाप्त करेजा, कितली उची अवस्था ज्यान थी आपणे प्राप्त करेजा, बक्ती मास थोड़ यग न करवा मावेचे, जे यग्नमा जाओ तिल आ बदू हो माईचे ए यग्न कराईचे शांती माटे वरसाद माटे और प्रोब्लेम्स माटे पाण ए नाना नाना यग्न होईचे थोड़ा स्तमेनी आउधी माटे होईचे जारेश्यो मामाया राजस्वा अश्वमेग रुद्र आविनाशी गीता ज्यान यग्नी स्थापना करी पोग्री सो चत्रीस माटे अने कितलों लांगो समई आ यग्न हजी तो यग्न चालूज से अने आ यग्यमा अख़्ा विश्वनी आखुती पड़वानी चालूज कितलों मुटों यग्य कितलों लांगो समई माटे नो यग्ने चालूज अने आ यग्न अख़्ा विश्वने सुक शांती प्रदान करवा माटे नो यग्ने चालूज बेहद नो यगवद, विता पण बेहद ना, अमनु कान्य पण बेहद नो, यगवद, पेहद, कितलो मुट्टो परिवार, इश्वर्य परिवार नी भावना के ज्ञान थी प्राप्त साय, भक्ती मा परिवार नी भावना न थी, करनके भग्वान ने भक्त, ये बहुँ दूर नो सबंद चले, किया परमत्म सते कोई दिवस आपड़े सबंदनी फिलिंग, ये मैसूस नफी करें, क्यारे ज्ञान मा सर्व संबंधों नो सक, एक शिव बाबा, मेरा तो, एक बाबा, दूसरा लगोई, तो सर्व संबंधों एक बाबा साथे, आपने फिल करिये सी, मैसूस करिये सी, तो एक इश्वर्य परिवार्नी भावना, एक ज्ञान मा, मैसूस करिये सी, आप क्या हम बेठा चो, हूं क्या हम बेठी चो, अपने बुदा एक इश्वर्य परिवार्ना, माला ना, मनकाओ, कितली सुन्दर फिलिंग, सुन्दर मैसूस था, हम एक बाबा के बच्चे है, मेरा परिवार्ना, कोई पन बाबा ना माड़कोने जो ही है, अरे गारी उपर बाबा नो स्तीकर जो ही है, मेरे बाबा का स्तीकर है, मेरे बाबा का बच्चा है, कितली उची फिले है, अग्यान अपने पन मारा पणानी फिलिंग मारा बाबना माड़ो सब्सक्राइब भक्ती में यह फिलिंग में भग्वान भक्त दूर पिता हमें पुत्रनी फिलिंग में प्यार थे भक्ती में युश्वर में प्यार प्यार पेदा थे प्यार थे शिव बामा ने याद करें मामा कैसे आत्म समझ कर मुझे याद करो प्यार से याद करो परियाद नहीं परिफरी याद करो नो कंप्लेंट नो डाउट्स नेगेटिविटी ने खतम ज्यानती तकारात्मक बुद्धी तकारात्मक कर्म बनता जाएं बक्ती मा मननू दमन करवमा आवेज़। हत्योगी पुराणयाम सिर्शा संद्वरा के मनने दमन करेज़। ज्यान मनने सु मन बनावेज। स्रेष्ट मन स्रेष्ट विचारोती तकारात्मक चिंतन द्वरा तकारात्मक मन संदी मन सर्वस्रेष्ट स्थिती ने प्राप्त करेज़। गीता माजे मन मन बहुनी वाद सामभुरता आवेज। गीता माचता आया और गीताना श्लोक में गीताना ज्यान ने जीवन में धारण करवानी शक्ति प्राप्त ना भेए। जेरे ज्यान द्वरा गीताना ए ग्यान में सत्य ज्यान मुरली के साच्ची गीताचे अने मुरली द्वरा गीताना दरेके दरेक शब्दों ने जीवन माँ धारण करवानी शक्ति प्राप्त थे। गीता मा संबड़ता था मन मना भाओ ज्यान मा प्रिक्तिकल स्थिती आपड़ी बनी मन मना भाओ मन को मेरे में लगाओ आत्म समझी मने याद कर आत्म न ज्यान थी मन शांत बन्यू स्थेर बन्यू तकारत्म बन्यू आतम ज्ञान, परमातम ज्ञान, सुरुष्टी चक्रन ज्ञान थी, मन नी स्थिती, मन मना भावनी स्थिती, प्राप्त करेचे, शांत स्थिती, सुख मैं सुखु तो त्रोण वातों मन नी, पॉजिटिव, यौर, पीस्फुल, मन पॉजिटिव बने, यौर बने, पीस्फुल बने, अत्म ज्ञान थी, अत्म क्लीन ने क्लीर बनती गई, अनेक जन्मों ना पाप, खतम करवा माटे, बत्ती में आपने, गंगास्नान करता आव्या, पन गंगास्नान द्वारा, अत्म ना पाप कर्मा, दग्धना था या, इश्वरिय ज्ञान स्नान थी, अने योग बढ़ द्वारा, योग युक्त स्थिती प्राप करीने, जन्म जन्मांतर ना पाप, विकर्मा, अपने वहस में करिये था, तो पाप कर्म थी, आत्मा मुक्त बनती गई, विकर्मो थी, आत्मा मुक्त बनती, क्लीन और क्लियर बनती गई, क्लीन और क्लियर बुद्धी, परमात्मा नी नजीकतानों समीततानों अनुभाव करेजे, अनि परमातमाना डाइरेक्शन्स में कैच करेज़। परमातमाना शव संकल्पों, परमातमान। डाइरेक्शन्स टचेंग आपने कैच करेजुड़। ताने तचेंग प्रिमाने आपणे आपणा दरेक कर्मों ने स्रिष्ट ता तर्फ लेची एची। किटली संदर स्थिती ज्यान थी आपणे प्राप्त करियेची। बक्ती इमात्र भावना युक्त भक्ती, पण भावना अने समझ बनने नू समन वहिता है। तो मामों केचे, मामा आपको समझ दार बनाता है। कितली वातों नी समझ आपणे अंदर आवी गई। बक्ती में जे पण आपने करता था, ये समझ वगर करता था। ज्यान एक एक वातों नू पश्टी करन करें था। बुद्धी ज्यान युक्त समझ दार बनता था। कितली मुची समझ आवी तो वयमनी समझ मरी परमात्मा पितानी। हमना स्वरूप नी, हमना करता भिया नी। हमनी पालना कई दीते परमात्मा करी रहा थी। बक्तीमा भगवान ने केता था। तुम ही पालन हार हो। पालन करता हो। बक्तीमा परमान कहता कि हम आपकी बच्चे हैं। हम भगवान की बच्चे हैं। अग्यान मां। बगवान में अपने बाड़ों कोच ही है। अपने इने फील करिये इसे। अने आ फिलिंग आत्माने परमात्मानी एकदम शक्तियों प्राप्त करी। माप समानने स्थिती आपड़ी आत्मा प्राप्त करे। भक्ति मां कोई दिवस स्वप्नमा पन आपने विचार नो तो करे। कि भगवान जेवा आपने बनी शक्तियों। ज्यान मां बाप समान बनवानों आपने पुरुशावड करिये। इतलों मुट्टू अन्तर है। यहां कोई दिवे स्वक्त नमा पुड़नों तो विचार करे हो, कि भगवान जेवा बनी शिका है, नहीं है, बाप समान बनने का हम पुरुशा, कितना उंचा पुरुशा, कितना उंचो पुरुशा, बाप समान अप्रा स्थिती, बाप समान अप्रा कर्म, बाप समान अपनी दरस्टी, प्रमा यतम है दर्श्टी थी वरदाना पे, मक वरदानी बोल निक्रे, हम ना हस्तो द्वरा हाथ द्वरा वर्दान आपने बाबा बाप समानमी स्थिती आपनी द्रश्टी अनेक आत्मवनू कल्यान कल्या कैतली उची द्रश्टी परमातम समान द्रश्टी कल्यानी द्रश्टी, वर्दानी द्रश्टी, बोल महावाख्य, वर्दानी बोल, शुब बोल हमारे विचार सोच, विचारोंने पण, शुब बावन, शुब कामना युद्ध, विचारों मना व्याद, हाड एक आत्मा खिरिये, दर एक आत्मा मते, शुब बावन, शुब कामना युद्ध, विचारों मना व्याद, हाड एक आत्मा खिरिये, दर एक आत्मा मते, शुब ब नंबर नी आत्मा माते पड़, बाबाये, शुक भावना, शुक ताम न राक्ता सिक्वारी, बाबाये, खुब उँची समझ आती, कोई ये आपनों खराब करियो कोई, खोटू करियो कोई, ए आत्मा माते पड़, आपड़ी अंदर, कल्यान में वावना, शुब वावना प्रक्ते, कितली उँची स्थिती, ज्यान थी प्राप्तताई, कोई दियो इस बक्ती मा ये वह पुरुशार्थ नो तो करियो, कि कोई ये मारू खराब करियो होए, तो हूँ एनू सारू करो, ग्यान में अपने ये पुरुशार्थ करिये से, अपने कर्मों ने स्थमाप्त करवानों, पुरुशार्थ करिये, कर्मना हिसाब किताब, ग्यान में दरेक कर्मनों हिसाब किताब, कर्मनी गहराई, एनू बाबा ये ग्याना पुरुशार्थ एक-एक कर्मनों सु फोड अपने प्राप्त कर्याई से, कितलो नीतेल में परमात्माय समझाविए, जेवा कर्म करियाचिये, कि वो फोड मलेच, बक्ती मा अटलू मदू स्पष्ठी करण नो तो, हाँ, एटलू खबर हती, सारू करो तो सारू मले, खोटू करो तो खोटू मले, पर सारू कर्म कोने के वाए, यहनू स्पष्ठी करण नो तो, एक एक आत्मानू कल्याण आपड़ा द्वारा थाए, एक एक आत्मा, सुखी बने, स्वस्थ बने, शांत बने, आग्यान सिख्वालेच, अपड़े स्वयम पन, शांत स्वरुप बनियाचिये, विजाने पन, शांत स्वरुप बनावियाचिये, अपड़े स्वयम ज्ञान सागर परमात्माना बाड़ोतो, ज्ञान स्वरुप, मास्टर ज्ञान सागर बनियाचिये, केटलू अथा ज्ञान परमात्मा यापे दिदू, वक्ती मा समझता था, तेरी एक बूंद के प्यासे हाँ, पड़ अपने ज्ञान में तो, हम बूंद के प्यासे नहीं है, हम तो मामा का सारा ज्ञान ही हप करने वाले हैं, सारे ज्ञान को ही अपने जीवन में हम तमाने वाले हैं, करन कि आपने बाबा पासे थी संपूर्ण वार्सों लेवानों छे, अपने थोड़क वार्सों नती जोईतों, हम थोड़े में खुश होने वाले नहीं है, हम को तो बाबा नो संपूर्ण वार्सों, सख, शांती, आनन, प्यार, खुशी, संपूर्ण चाहिए, तो संपूर्ण वार्सा ने प्राप्त करवा मते, आपने संपूर्ण, तमरपन, बुद्धी, बन्वुकर्शों, एक भी जो एक्जाम्पल मम्मा न जीवन नो संपूर्ण, प्रेम बेर, एक वर बाबा नी साथे, बाबा रूम नो सेटिंग करता था, तो रूम नाना हाता, बाई बेनो वदारे हाता, तो बाबा ये एक सजेशन आप्यों, जो ये पलंग है, एक पलंग के नीचे दूसरे बाबा नो सेटिंग करो, तो तरत प्रेम बेने बामा ने कयो, बामा ये पलंग उसमें नहीं जा सकता है, आप बीजो पलंग मोटो चे, पेलो नानो चे, ये पलंग इमें नहीं जाए, तरत रियक्ट करियो, मम्मा ये समय तू खसु ना मोल्या, और पछी प्रेम बेन जिया रे मम्मा ने मडवा माटे येमना रूम मा गया, तो मम्मा ये एकत शब्द थी इशारो आपयो, प्रेम तेरी बुद्धी बहुत तिक्ष्ण है, तारी बुद्धी खुबज तिक्ष्ण है, तो महु जल्द निल नहीं करी शक्यास, बहु सारी बुद्धी खेंगे, तो प्रेम बेन केशे, मम्मा तमे तु कोई दिवस मने आओ नथी करेंगे, तमे आओ कियो बोलो चो, मारा थी काई भूल थेगी जे, त्यारे मम्मा इशारो आपये जे, मम्मा प्यार थी, इशार आपता था, कोई अदिवस, बाबा जे पन करेंगे चे, तरत रियेक्ट करी ने जवाब नहीं आपकानो, बाबा ने एतलू चे वानो, ओके बाबा, जो एमा पलंग नहीं जाए, तो बाबा यही मेरे चेसे के मैं नहीं रखना है, पर आपने जो बाबा ने केसु, तो आपने आपनी बुद् अने मेरी बुद्धी, मारी बुद्धी अनिरम ने ले लिदो, तो मारी बुद्धी नू अभीमान आवी जा अने ज्याँ अभीमान आऊ शे तो बुद्धी दिव्यक्कोई दिवस नहीं बनी शेटू अबो दीप ज्ञान मम्माय आपियो अबो गहरी वात समझवानी जे कि जो मारी बुद्धी, मारी समझ शक्ती, मारी निलने शक्ती नूँ मने अभीमान जो आवी जाए तो मारी बुद्धी कोई दिव्य बुद्धी नहीं बने आपने बाबा ने बनिया चीए आपने बुद्धी ने दिव्य बुद्धी बिनावा माते बाबा ये कि दू? ओके बाबा, जी बाबा अपना दादी यो एक्जाम्पल जे बाबा ये, जे कईू? जेहां मेशार्या? जे रीतें आमने चलाव्या? जे पन मामा ये ओल्डर आप्या? हाँ जी मामा कोई दिवस मामा नी सामें? क्रिश्चन्स नहीं, आर्ग्यूमेंट नहीं, संशे नहीं ओके मामा कैसे होगा? नहीं ओके मामा तो बुद्धी दिव्य बुद्धी बनी तो ज्ञान आपणी बुद्धी ने दिव्य बुद्धी बनावे ये विरीते बनावे चे? यहनी समझ बनापे अनीतला माते दिव्य ज्ञान दिव्य बुद्धी ने बनावेंचे? तो अपने बुदधी बनीवा ने दिव्य बुद्धी बनावा माते? देवता समान जीवन बिनाव मत शिव मामा समान बनवा मत तो ज्ञान अपने शिव मामा समान बहगवान समान बिनावेचे दयानो सागर रहम दिल करुणा निदान तो अपना जीवन ये पन क्यों बिनावेचे करुणा मैं प्रेम मैं रहम दिल कितली संदर स्थिती कितलो संदर जीवन तो ज्ञान ये जीवन बिनावेचे संदर जीवन जीवन पर नहीं कहिए संदर जीवन सर्वस्वेश्ट जीवन अने श्व बाबानी समीत ता श्व बाबा समान थिती कि ज्ञान थि बने अने मात्री बाम घभी वार मुह लीमा कैसे भक्ति ज्यान वैराग्या त्रोन शव बाम मुले बश्टी वैराग्या ज्ञान भक्ती वैराग्या सत्य ज्ञान में सत्य समझ जागे आवे से तो भक्ती थी वैराग क्यारण की खबर पड़ी भक्ती आल्पकालिन से ज्ञान तदाकालिन प्राप्ति करावे कितली मुट्टी प्राप्ति चे बक्ती द्वा पर्युक्ति करी आत्मानी शक्तियों अमाप्त तथी गए अब मुर्ली मां घणिवार केचे टिपड़ घिस गए सिर जुकाते जुकाते ये टिपड़ हे घिस गया अने मामा मस्तक मां तिलक लगावे से बट्टी मां थोड़ तिलक थोड़ तिलक शिव मामा विजय कातिलक विजय हमारा जन्मसिद अधिकार कल्प कल्प की मैं विजय आत्मा तो विजय कातिलक लगाता तो विजय कातिलक दिल तक्त का अधिकार वराज्य विश्वराज अधिकारी बना देता तो ज्ञान दरेक कर्ममा विजय प्राप्त करावे से सफ़वता प्राप्त करावे से जे कारियों माते संकल्प करिये मामा कैसे कल्प कल्प की विजय आत्मा तो कितला उंचा वर्दान श्वव बाबाना बन्या दी श्वव बाबाना ईश्वर ये ज्यान द्वारा अपने प्राप्त थाई वक्ति मा मंदिरे जता दा श्युव जी उपर लोटी चड़ावता दा देवता उने प्रशाद अरपन करता दा पड़ समझ नोती कि आ देवी देवता ओ कोन श्युव लेंगनी पूजा करता दा आ श्युव कोन एमनु करतव ये सुव काई ख़बर नती है ग्यानमा मामा ना घर उपर आविये जी है मामा कैसे ये तच्चे तिर्थ स्थान है मामा ना एक एक सेंटर तिर्थ स्थान तिया चाली ने मंदीरे जता था ये चाली ने सेंटर उपर आविये जी है साधन हो चे साधन हो माविये जी है पर मंदीरे आवानु महत बचे चाली ने जाओ तो प्लग थी करेला पाप कर्म नश्ट था इचे बच्ती में यू मानता था अने ये चाली चाली ने यात्रा करवानु महत बचे दूर दूर मंदीरों चाली ने यात्रा करवा जाए जाए बच्ती में आपने वदाय पर यात्रा हो करिये शे मामा कैसे, चाली ने सेंटर सुभी आविये थिये, ये शरीर थी करेला पापकर्मे में मस्ट कवे थिये, अन्य आपने तो यात्रा करिये थिये, मन बुद्धी थी परमधाम नी यात्रा, शांती दामनी यात्रा, ये ली मीठी यात्रा, जे यात्रा आपने शांती सुख न अनुगव करावे थिये, जे यात्रा आपने पावन बनावे थिये, बुद्धी थी, मन बुद्धी थी, मदुवन पहुंची जे ये, बाबन घरे पहुंची जे ये, ये साथ ची यात्रा आपने तो तिया थोड़ मंदीरों नी यात्रा जे, कितली दूर-दूर एदारनाथ, अमरनाथ, कितली दूर-दूर कस्त दाएक यात्रा हो जे, बक्ति थी कस्ट प्राप्त थे कस्ट भंजन परमात्मनु याद गाए कस्ट थी पापकर्मनी मुक्ति क्यों मानता था ज्याद मन बुद्धी एकाद्र करी परमधामनी यात्रा करीए इतले संदर यात्रा करीए हम्रत वेले मामनी याद करीए मामा सथे वातों करीए अने खुब संदर वात बक्ति में आपड़े अपड़ी वातों बगवान में केता था यहनि मही मा करता था क्थी निसंतर समझवानी वात यह तो आपरे समुडि रहा ते थैप्षा है समझी रहा थे क्थी संदर वातों से समझवानी निसं भुझ निस्टा निस्तम यह थी यह थी पेक जन्मोना पाप कर्मने समाप करिये तो बक्ति में जीज़ जीवातों आपने फूल रुपे करिए ग्यान एन्मु प्रैक्टिकल स्वरूप आपने जीवन बनावें तो मामा एक रुम सुन्दर रीते, बक्ति आने ग्यान नो अंतरापने स्वश्ट करियो बक्ति क्या है ज्यान क्या है कितली सुन दरवा तो श्यु बाबा यापन ने ज्ञान थी समझावी इसे बुद्धी के कपट खुल गए बाबा कहता है गोदरेज का ताला लगा हुआ है बुद्धी को मैं खोल देता हूँ तो बुद्धी ने जिए माया द्वारा पांच विकारो द्वारा अथ्वा पाप कर्म द्वारा जे बुद्धी ने ताउं लागे लूहतू श्यवावन सत्य ज्ञान द्वारा अत्वम ज्यागरोती द्वारा इश्वरिय ज्ञान अने राजियोग द्वारा प्रभु मिलन द्वारा बुद्धी नू तालू खुली गयू बद्धी दिव ये बद्धी वनी गई है इस शोनिया बद्धी वनी कितलु संदर गयान श्यों मामा इस प्रस्ट करें ओके ओम श्यारू ओव श्यांति विश्वक लियांकरी पिता मैं आपकी विष्वक ल्यानी संतान विष्वक इस्थर्व अत्मा उकुप अत्म ज्यान इश्वर्य ज्यान प्रभु प्राप्पीता मार्ग पस्टखुप मिठे श्युवर्यता मिठे मामा आपके ज्यान में मेरे बुद्धी के सब्सक्राइब मुचाई की और उठाया ग्यान युप बुद्धी को बनाया दिव ये बुद्धी दाता दिव ये शक्ती दाता दिव ये वर्दानों से मुझे सब्सक्राइब मुझे सब्सक्राइब आपका लाख लाख शुक्रिया जो आपने मुझे आत्मा को वावन बनाने मुझे आत्मा का कल्यान करने स्वयम ब्रम्मा मामा के मादियम से मेरे लिए समय और शक्तियों को लगाया में आपको याद करते हुए आपकी शक्तियों से शक्तिशाली बन करके विश्व की अनेक आत्माओं को शक्तिशाली बनाओंगी और अनेक आत्माओं को सुक्षाली रदान करने मी थे मामा, मेरे मामा, मेरे मामा पनेक अनेक गयाद करने आत्माद में को आत्माद करके अनेक और नंदो और शक्तियों शचान वो शचान वो शचान शचान वो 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 शचान